कि विडियो में बताऊंगा कि कोविन की सर्टिफेकर्ट कैसे डाउंलोड करता है कुरोना का सर्टिफेकर्ट तो आपको अपने गूगल में टाइप करना है कोविन.go.in और उसके बाद में कोविन की जो पहले अपसेट आएगे उसपर आपको क्लिक कर देना है जैसे हैं उसपर क्लिक करेंगे आपके सामने को जिस तरह का पैस ऑपन हो जाएगा यहाँ पर यह page खुल कर आ जाएगा आपको यहाँ पर अपने registered mobile number को type करना है यहाँ पर लिखा हुआ है enter your mobile number और उसके बाद में आपको get OTP जो लिखा हुआ है उसी पर click कर देना है यह देखिए यहाँ पर get OTP लिखा हुआ है आपको सीपर click कर देना है जैसे आप इसपर click करेंगे आपको समन्सटा का page आ जाएगा है यहाँ पर आपको अपने mobile phone में आया है आपके OTP यहाँ पर type कर देना है जैसे आप OTP टाइप कर देंगे उसके बाद में आपको verify and proceed के option पर click करना है इस पर click करने के बाद में आपके समने इस तरह का कुछ page open हो जाएगा यहाँ पर rise and issue जो लिखा हुआ है इसमें आप अपना name, gender, as या photo ID जो सही करना चाहते हैं इस पर click करके देखें यहाँ पर यह सारे option आ चुके हैं आप इस पर click करके एक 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 देख लेजिए detail में और इसको सही कर सकते हैं जैसे कि यहाँ पर आप अपना name, as, gender या photo ID जो सकते हैं दूसरा option जो है यहाँ पर merge my multiple dollars first certificate to get final vaccination certificate आप उसमें भी कर सकते हैं दूसरा है add passport details to my vaccination certificate for traveling abroad आप इसमें पासपोर्ट की detail एड़ कर सकते हैं इसके बाद आपको यहाँ नीचे आ जाना है यहाँ पर देखिए डोस फर्स लिखाव है कोविट सीर उसके नीचे यहाँ नीचे यहाँ पर यहाँ एरो लिखी है certificate देखिए एरो जहाँ पर यह गोले के अंदर certificate लिखाव है आपको इसी पर किलिक कर देना है जैसी आप इस पर किलिक करेंगे तब आपके सामने कुछ इस तरह का certificate download होकर आ जाएगा आप इसको save कर लिजिए और cyber cafe पर जाकर इसका print out निकला सकते हैं तो इस तरह से क्रोना का जो certificate होता है COVID-19 का उसे आप डाउनलोड कर सकते हैं आप अगर चाहें तो यहीं थी डोट पर किलिक करके आप इसे add to drive कर सकते हैं send file कर सकते हैं और print भी कर सकते हैं अगर आपका mobile phone जो है वो printer से connect हो सकता है तो आप उसे print भी कर सकते हैं तो इस तरह से आप COVID-19 का certificate डाउनलोड कर सकते हैं